नमस्कार बच्चों, आज हम Inverse निकालना सीखेंगे। 5.1 कंप्लीट करना, हम 5.2 में स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हमें मैट्रिक्स का Inverse निकालना सीखना है, Inverse ऑफ मैट्रिक्स। ठीक है, कैसे होता है उस पर हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले तो जैसे कोई भी मैट्रिक्स है उसका Inverse निकालना है तो ये Inverse की नोटेशन है। नेगेटिव ए अगर उसकी पावर में लगा देंगे तो वो क्या हो जाएगा, Inverse ऑफ मैट्रिक्स। ठीक है, ये तो होगी उसकी नोटेशन। अब क्या है, कैसे निकलेगा ये देखते हैं। हमारे पास किसी मैट्रिक्स का अगर Inverse निकालते हैं तो दो कंडीशन होती हैं, एक नॉन सिंगुलर और एक सिंगुलर मैट्रिक्स। अगर कोई भी एक मैट्रिक्स है, ए हमने कोई मैट्रिक्स ली, वो या तो सिंगुलर होगी या नॉन सिंगुलर। हमने सिंगुलर और नॉन सिंगुलर पे पढ़ा है। सिंगुलर का अर्थ क्या होता है, किसी भी मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट क्या आ जाए जीरो, उसको हम क्या कहते हैं, सिंगुलर मैट्रिक्स। और जिस मैट्रिक्स का determinant not equal to zero आए उसे हम क्या कहते हैं, नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स। ठीक है, तो आज हम किस पे चर्चा करेंगे, नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स पे। ठीक है, अगर सिंगुलर मैट्रिक्स होगी तो हम अगली एक्सरसाइज में चर्चा करेंगे। उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एडज्वाइंट निकालना पड़ेगा और बी, बी मैट्रिक्स होगी हमारे पास, और उन दोनों की प्रोडक्ट या तो जीरो आएगी या जीरो के बराबर नहीं आएगी। दो कंडीशन बनेगी। अगर जीरो के बराबर आएगी तो कितने सॉल्यूशन होंगे उस मैट्रिक्स के, इनफाइनाइट, इनफाइनाइट सॉल्यूशन होंगे। अगर क्या होगा, अगर A adjoint of A into B not equal to zero आएगा तो उसके कितने सॉल्यूशन होंगे, नो सॉल्यूशन, कोई सॉल्यूशन नहीं होगा। ठीक है, और यहाँ पे, यहाँ पे यानी कि सिंगुलर मैट्रिक्स है तो उसमें कितने सॉल्यूशन हो सकते हैं, इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशन हो सकते हैं या फिर नो सॉल्यूशन हो सकते हैं। ठीक है, नो सॉल्यूशन कब बनेगा, जब adjoint of A into B not equal to zero होगा। और इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशन कब होंगे, जब adjoint of A into B is equal to zero होगा। अब हम इस पे चर्चा करते हैं कि नॉन सिंगुलर हो, यानी कि किसी भी मैट्रिक्स का determinant not equal to zero है। ठीक है, फिर हमें क्या करना है कि उसका कितने सॉल्यूशन होंगे, कितने होंगे, यूनिक सॉल्यूशन, यूनिक सॉल्यूशन। ठीक है, यानी कि एक ही सॉल्यूशन होगा, वन सॉल्यूशन, इनफाइनाइट सॉल्यूशन और नो सॉल्यूशन। यानी कि किसी भी मैट्रिक्स के तीन ही आंसर हो सकते हैं। क्या, या तो उस मैट्रिक्स के पास कितने सॉल्यूशन होगा, एक होगा, या क्या होगा, इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशन होगा, या फिर सॉल्यूशन होगा ही नहीं। ठीक है, कौन कौन से यूनिक के लिए तो नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स होना जरूरी है और इनफाइनाइट और नॉन सॉल्यूशन के लिए सिंगुलर होना जरूरी है। ठीक है, ये थी हमारे Inverse निकालने की प्रोसीजर। अब हम बात करते हैं नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स दे रखी हो तब Inverse कैसे निकालते हैं। <clears throat> हमें पता है ए Inverse, ए Inverse निकालने का जो फॉर्मूला होगा वो क्या होगा, one by A determinant into एडजॉइंट ऑफ ए, ये होता है हमारे पास, ठीक है। किसी भी मैट्रिक्स का Inverse निकालने का फॉर्मूला क्या होगा? Inverse one by A determinant into adjoint of A. Adjoint of A तो हमने निकालना सीख रखा है। एडजॉइंट ऑफ ए क्या होता है? को फैक्टर का ट्रांसपोज। को फैक्टर का ट्रांसपोज होगा, उसको हम क्या कर देंगे? एडजॉइंट मानते हैं। हम एक एग्जाम्पल लेते हैं, उसका Inverse निकालना सीखते हैं। जैसे एक्सरसाइज का ये एग्जाम्पल है टू थ्री और थ्री फाइव, ये कह रहा है ये एक मैट्रिक्स दे रखी है, इस मैट्रिक्स का आप Inverse फाइंड आउट कीजिए। पहले तो इसका डिटर्मिनेंट निकालो, क्योंकि पहले ये चेक करना है कि ये सिंगुलर है या नॉन सिंगुलर। डिटर्मिनेंट निकालेंगे तो थ्री फाइव टू जा टेन माइनस का नाइन कितना बना वन, तो ये नॉट इक्वल टू जीरो है, तो कैसी मिली ये हमारे पास? Non singular, non singular, non singular matrix है। नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है तो इसका अर्थ है हम Inverse फाइंड आउट कर सकते हैं। और क्या होगा तरीका हमारे पास? एडजॉइंट। एडजॉइंट निकालने से पहले हमें क्या निकालना पड़ेगा? कोफैक्टर। कोफैक्टर निकालते हैं। कोफैक्टर निकालेंगे। कोफैक्टर निकालने के लिए हमें पता है जितने भी एलिमेंट होते हैं उनका कोफैक्टर बनाते हैं, तो क्या बनेगा? A one one, A one two, A two one और ए टू टू, ठीक है। ये हमारे पास वैल्यू होगी। वन वन निकालेंगे, इसका अर्थ क्या है? ए वन वन का अर्थ क्या है? फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम को छोड़ेंगे तो कितना मिलेगा हमारे पास? फाइव, ठीक है। फाइव वैल्यू कैसी है? ई वन, क्योंकि वन और वन का सम क्या होता है? ई वन, तो ये क्या रहेगा? सेम। यहाँ साइन चेंज होगा क्योंकि ये ओड है। क्या बनेगा? फर्स्ट रो सेकंड कॉलम को छोड़ेंगे तो कितना मिलेगा? थ्री, लेकिन इसका क्या हो जाएगा? साइन चेंज। फिर उसके बाद ए टू वन यानी कि सेकंड रो फर्स्ट कॉलम कितना हो जाएगा? थ्री, इसका भी सम कितना है? ओड, तो साइन चेंज। ये कितना हो जाएगा? टू टू यानी कि टू आ जाएगा, इसका साइन चेंज नहीं होगा। अब हम क्या निकालते हैं? Adjoint. Adjoint of A, adjoint of A निकालेंगे तो हमें पता है जो कोफैक्टर है उसका क्या कर देंगे? Transpose. Five minus three minus three two, और इसका क्या कर देंगे? ट्रांसपोज। तो ये एडजॉइंट ऑफ ए आ जाएगा, कितना मिलेगा हमें? फाइव माइनस का थ्री माइनस थ्री और टू, क्योंकि सेम ही रहा, क्योंकि इस रो को चेंज करेंगे तो सेम टू सेम रहा। और मैंने डायरेक्ट कोफैक्टर निकालना बताया था आपको, यानी कि लेकिन वो कब यूज करना आपको, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन दे रखे हैं या फिर आप कहीं कंपटीशन एग्जाम में बैठे हो तब। कैसे क्या करोगे, इन दोनों को क्या कर दोगे, चेंज कर दोगे, और इन दोनों के क्या कर दोगे, साइन चेंज कर दोगे, ठीक है। तो ये हमारे कोफैक्टर आ गया। अब क्या निकालना है हमें, ए Inverse. क्या निकालना है, ए Inverse. ए Inverse क्या होता है, one by A determinant into adjoint of A, ये ए Inverse आ जाएगा।
अब हमें पता है ए Inverse ए डिटर्मिनेंट की वैल्यू कितनी है हमारे पास? वन। कितनी है? वन। तो one upon one into adjoint of A कितना आया है? Five minus three minus three और टू। वन से इसमें कोई वैल्यू में चेंज नहीं आएगा तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा? Five minus three minus three और टू। ये हमारे पास क्या आ गया? Inverse. यही हमारा क्या है? Inverse निकालने का तरीका। कब है? जब हमें कौन सी मैट्रिक्स दे रखी हो? नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स। ठीक है, एक three point three cross three पे एक और क्वेश्चन करते हैं। ये थ्री क्रॉस थ्री की एक मैट्रिक्स ली है हमने, ठीक है, अपनी एक्सरसाइज से ही। अब इसको हम क्या कर रहे हैं? Inverse फाइंड आउट कर रहे हैं। तो हमें पता है Inverse कैसे होगा। A inverse is equal to A upon A determinant into adjoint of A. ये हमारा क्या होगा? A inverse. तो हमें पता है सबसे पहले हम क्या निकालेंगे? A determinant. A determinant check करते हैं, किसके द्वारा करते हैं? फर्स्ट रो के द्वारा एक्सपेंड कर देते हैं। तो थ्री इंटू, तो ये रो छूट जाएगी, ये कॉलम, तो कितना मिलेगा? टू माइनस माइनस कितना हो जाएगा? प्लस का थ्री, और फिर से क्या हो जाएगा? माइनस का कितना हो जाएगा? थ्री, माइनस का थ्री। और यहाँ क्या होता है? नेगेटिव होता है, लेकिन नेगेटिव टू पहले से है तो क्या हो जाएगा? पॉजिटिव इंटू, अब ये कॉलम छूट जाएगी, ये रो, तो कितना मिलेगा? फोर, और माइनस माइनस प्लस का फोर। ठीक है, ये हो गया हमारे पास। फिर कितना होगा? प्लस का थ्री इंटू ये कॉलम छूट जाएगी, ये रो, तो कितना मिलेगा? माइनस का सिक्स और माइनस का फोर। ठीक है, यहाँ से अगर हम चेक करेंगे तो हमारे पास ये कितना मिला? माइनस का वन, यानी कि माइनस थ्री, और ये कितना मिला? फोर एट, और कितना हो गया? सिक्सटीन, और ये कितना हो जाएगा? दस माइनस का तीस। तो ये इसको सोल्व करेंगे तो कितना मिला हमारे पास? नेगेटिव सेवनटीन, तो जो कि जीरो के इक्वल नहीं है, यानी कि A determinant not equal to zero, चाहे पॉजिटिव आओ चाहे नेगेटिव, हमारा आंसर क्या नहीं आना चाहिए? जीरो। तो इसका अर्थ क्या हुआ? ये नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है। नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है तो हमारा आंसर क्या रहेगा? ये रहेगा। ठीक है, तो इससे पहले हमें एडजॉइंट निकालना है। ठीक है, डिटर्मिनेंट तो हमने फाइंड आउट कर लिया, अब एडजॉइंट निकालना है। एडजॉइंट निकालने से पहले हम क्या निकालेंगे? कोफैक्टर। कोफैक्टर निकालेंगे तो हमारे पास कितने कोफैक्टर होंगे? कितने कोफैक्टर होंगे हमारे पास? कितने का है? थ्री क्रॉस थ्री का है, तो ऑर्डर कितना हुआ? थ्री क्रॉस थ्री नाइन, तो कितने होंगे? नाइन ही होंगे। तो A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three three, A three two और ए थ्री थ्री, ये हो गया, ठीक है। अब ऑर्डर के अकॉर्डिंग हम सोल्व करेंगे। अगर ए वन वन को सोल्व करें, यानी कि ए वन वन का अर्थ है फ़र्स्ट रो फ़र्स्ट कॉलम को छोड़ेंगे तो ये मिलेगा वन माइनस वन और थ्री टू। अगर इसको सोल्व करेंगे तो हमारे पास आंसर कितना मिलेगा, सोल्व करके लेके आएँगे तो माइनस वन, ठीक है, कितना मिलेगा माइनस वन। उसके बाद ए वन टू को करेंगे, यानी कि फ़र्स्ट रो सेकंड कॉलम, तो यानी कि दो दूनी चार और प्लस का चार यानी कि आठ बनेगा, लेकिन ऑर्डर क्या है इसका, ऑर्डर तो कितना हो जाएगा माइनस एट, और यहाँ से कितना बनेगा, यही आना है दस, दस बनना है क्योंकि वन फ़र्स्ट को तो हमने एक्सपेंड कर रखा है, माइनस दस बनेगा, और ये क्या है इवन है तो कितना रहेगा माइनस दस इसका आंसर रहेगा। ए टू वन निकालते हैं, ए टू वन निकालेंगे तो ए टू वन का अर्थ क्या है, सेकंड रो फ़र्स्ट कॉलम को छोड़ेंगे तो चार और प्लस का नौ कितना हो जाएगा, माइनस का सॉरी कितना बनेगा हमारे पास माइनस का फाइव, ठीक है, <clears throat> क्योंकि माइनस का फोर हो जाएगा। और ये उसके बाद A two two, A two two को निकालेंगे तो यानी कि सेकंड रो सेकंड कॉलम को छोड़ेंगे छह और बारह कितना मिलेगा हमारे पास माइनस का सिक्स, कितना मिलेगा माइनस का सिक्स is equal to इसका टू थ्री का करेंगे सेकंड रो थर्ड कॉलम तो कितना हुआ माइनस का नाइन और प्लस का एट, ठीक है, कितना मिला वन, लेकिन ऑर्डर क्या है माइनस का वन, तो ये ऑर्डर कितना है फाइव, तो कितना बन जाएगा ये वन, ठीक है। A three one, A three one को सोल्व करेंगे कितना मिलेगा, थर्ड रो और फ़र्स्ट कॉलम को छोड़ेंगे तो प्लस का दो माइनस का तीन यानी कि कितना मिला माइनस का वन, ऑर्डर कितना है इवन तो माइनस का ही वन आंसर। फिर कितना होगा थ्री टू यानी कि थर्ड रो सेकंड कॉलम तो कितना मिलेगा माइनस का थ्री माइनस का सिक्स यानी कि कितना बना हमारे पास माइनस का नाइन, लेकिन ऑर्डर क्या है ओड, तो किसका बन जाएगा प्लस का नाइन। फिर three cross three third row third column को छोड़ेंगे तो थ्री प्लस का फोर कितना बना सेवन, ऑर्डर क्या है इवन तो क्या रहेगा सेवन का सेवन। तो हमें क्या निकालना है अब adjoint, adjoint of A, adjoint of A निकालेंगे तो इस मैट्रिक्स को एज it is arrange करेंगे, minus one minus five minus one, ठीक है, और उसके बाद minus eight minus six nine, और ये कितना हो जाएगा माइनस टेन वन और सेवन, और इसका क्या कर दें ट्रांसपोज। तो ट्रांसपोज करेंगे तो हमें पता है फर्स्ट रो को फर्स्ट कॉलम में चेंज कर देंगे, कितना मिलेगा minus one minus eight minus का टेन। फिर कितना मिलेगा सेकंड रो को सेकंड कॉलम में चेंज करेंगे minus five minus six one, और थर्ड रो को करेंगे तो माइनस वन नाइन और सेवन। ये हमारे पास एडज्वाइंट ऑफ मैट्रिक्स आ गया। अब हमें पता है ए Inverse निकालना है, क्या निकालना है ए Inverse, क्या मिलेगा adjoint one upon One upon A determinant into adjoint of A, ये होता है हमारे पास Inverse. तो हमें पता है वन बाई ए डिटर्मिनेंट कितना है हमारे पास, नेगेटिव का सेवनटीन, कितना है नेगेटिव सेवनटीन इंटू, और मैट्रिक्स ये रही हमारे पास as it is, minus one minus eight minus का टेन, और ये कितना हो जाएगा minus five minus six one minus one nine और सेवन। ये जो हमारे पास आया है, हम क्या कर सकते हैं, नेगेटिव को अंदर लेके, क्योंकि सेवनटीन से तो ये कोई भी वैल्यू डिवाइड नहीं होगी, तो पी बाई क्यू फॉर्म में लिखने की बजाय हम क्या रखेंगे, इसको वन बाई सेवनटीन को बाहर ही रखेंगे। तो क्या हो जाएगा वन बाई सेवनटीन, हम नेगेटिव को अंदर लेके जाएँगे, जो नेगेटिव है वो पॉजिटिव हो जाएगा, जो पॉजिटिव है वो क्या हो जाएगा नेगेटिव। तो ये क्या हो जाएगा वन एट और ten, five six minus one, one minus nine और सेवन माइनस का। आप सोचोगे सर अंदर क्यों लेके गए, कोई जरूरी नहीं है, आप लेके भी जा सकते हो और बाहर भी रख सकते थे। यानी कि ये भी आपका आंसर है और ये भी आपका क्या है आंसर है, ए Inverse का ये आंसर है। तो आप इस तरह से सारी वैल्यू निकाल सकते हैं। एक प्रॉपर्टी होती है, ये थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ क्या है कि A inverse into A is equal to identity. यानी कि हमें पता है कोई भी वैल्यू अगर खुद के Inverse के साथ अगर मल्टीप्लाई होगी तो हमेशा क्या देती है, आइडेंटिटी। ये आपकी प्रॉपर्टी से क्वेश्चन सोल्व कर रखे हैं एक्सरसाइज में। जैसे मैं आपको एक बात बोलूं, टू का Inverse क्या होता है, one by two. Multiple of inverse की बात कर रहा हूं, अगर एडिटिव Inverse है, टू का एडिटिव Inverse क्या बनेगा, नेगेटिव टू, क्योंकि जीरो आइडेंटिटी होती है एडिशन में और मल्टीप्लीकेशन में आइडेंटिटी क्या होती है वन, और मैट्रिक्स में आइडेंटिटी क्या होती है आइडेंटिटी मैट्रिक्स, यानी कि वन जीरो जीरो वन या फिर टू थ्री क्रॉस थ्री की one zero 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 one zero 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 one, ये आइडेंटिटी होती है। ठीक है, किसमें होती है, मल्टीपल में। मल्टीपल में आइडेंटिटी कौन होती है, ये मैट्रिक्स और ये मैट्रिक्स। अगर टू की है तो ये मैट्रिक्स और थ्री क्रॉस की थ्री है तो ये मैट्रिक्स। जैसे नंबर सिस्टम में आइडेंटिटी मल्टीपल क्या होता है वन, और एडिटिव आइडेंटिटी क्या होता है जीरो। इसी तरह मैट्रिक्स में आइडेंटिटी क्या होती है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स, ये टू क्रॉस टू या थ्री क्रॉस थ्री। हम टू क्रॉस टू और थ्री क्रॉस थ्री पे ही काम करेंगे प्लस टू में। ठीक है, तो यही हमारे पास क्या होती है आइडेंटिटी। तो इसका अर्थ भी क्या है कि ए Inverse निकालो। अगर आपसे कहे कि ये शो करके दिखाओ A inverse into A is equal to identity, इसका अर्थ क्या हुआ कि आपको क्या शो करना है, पहले तो ए Inverse निकालो। ठीक है, ए Inverse निकाल के उसको ए से मल्टीप्लाई करो। अगर आप ए Inverse निकाल के ए से मल्टीप्लाई करोगे, अगर टू क्रॉस टू की मैट्रिक्स है आपकी ए, तो आपका आंसर आना चाहिए ए, ये आइडेंटिटी। अगर थ्री क्रॉस थ्री की है तो आंसर क्या आना चाहिए ये। इस तरह से हम आगे क्वेश्चन सोल्व करके देख सकते हैं। धन्यवाद।